Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं लेके आई हूं मसाला मैगी। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ये टेस्टी यमी है, क्योंकि इसमें हमने बहुत सारे वेजिटेबल्स डाले हैं जिससे कि ये और भी ज़्यादा हेल्दी, टेस्टी और डिलीशियस हो जाता है। थोड़ा सा हम इसमें स्पाइसी बनाने वाले हैं, तो ये बच्चे और बड़े के सभी की फेवरेट होती है और यंगस्टर भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। स्पेशली विंटर में इस तरह से अगर आप बनाएंगे Maggi with lots of vegetables and spices तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स पानी को मैंने पहले से ही बॉईल करने के लिए रख दिया था। तो एक पैन में मैंने थ्री ग्लास ऑफ वाटर अच्छे से बिल्कुल बॉईल कर लिया है। तब आपको मैगी डालना होता है, वरना ये अच्छा नहीं बनता है। तो बॉइलिंग वाटर में ऐड कीजिएगा। तीन पाउच मैगी लिया है, आप देख सकते हो। तो ये अराउंड फोर टू फाइव लोग आराम से खा सकते हैं, serving four to five person at least. तो मैं इसमें डालूंगी ये तीन पाउच जो मैगी मसाला टेस्ट मेकर होता है वो ऐड कर दिया है। और इसे हम एक तरफ कुक होने देते हैं, दूसरी तरफ हम बना लेंगे इसका मसाला। तो बहुत ही ज़्यादा इजी प्रोसेस था, आप एक साथ दोनों प्रोसेस करेंगे तो बहुत झटपट ये बनकर तैयार हो जाता है। इसे थोड़ा सा इस तरह से फॉर्क से हिला देते हैं ताकि ये नूडल्स सेपरेट हो जाए अच्छे से। तो इसे मैंने मीडियम फ्लेम पर रख दिया है, बीच-बीच में हम चलाते जाएंगे। एक तरफ मैंने पैन चढ़ा दिया है, क्योंकि एक तरह से इसका जो प्रोसेस है वन बाय वन नहीं करना है, साथ में ही करना है, क्योंकि हमें जो है नूडल्स, जो भी मैगी है, हमें थोड़ा सा लिक्विड रखना है, तो इससे और ज़्यादा स्मूथ और बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर आता है मैगी में। तो इसीलिए हम दोनों प्रोसेस को एक साथ ही करेंगे। तो एक पैन में मैंने लिया है वन टेबल स्पून के बराबर ऑयल और इसमें हाफ इंच का टुकड़ा मैंने जिंजर का बारीक कटा हुआ लिया है, तीन से चार मिर्च लिया है बारीक कटा हुआ, लहसुन लिया है दो से तीन बारीक कटा हुआ और एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, ये भी फाइनली चॉप्ड है। और इसे हल्का सा सौटे करने के बाद मैं इसमें डालूंगी वेजिटेबल्स। तो वेजिटेबल्स आप अपने पसंद का ले सकते हैं। मैंने लिया है बीन्स और साथ में गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी और मटर लिया है। ये अराउंड वन फोर्थ बोल के बराबर है सारी वेजिटेबल्स। अब हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर स्टर फ्राई कर लेंगे। हल्का सा ये थोड़ा सा क्रंच भी रहना चाहिए और थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करेंगे। तो इसे चलाते हुए हम हाई टू मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे। थोड़ी देर में ये हल्का सा जो स्क्वीज़ हो जाता है, जो सब्जियों का मॉइस्चर है वो चला जाता है और हल्का सा क्रंच रह जाता है। अब मैं इसमें डालूंगी फ्रोज़न कॉर्न है मेरे पास, आप चाहे अगर है तो आप यूज़ कीजिएगा, इससे और भी अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने हाफ बोल के बराबर फ्रोज़न कॉर्न ऐड किया है। इसे पकने में वक्त नहीं लगता है, इसलिए मैंने बाद में डाला है इसे। साथ में मैं इसमें थोड़ा सा इंडियन फ्लेवर ऐड करूंगी, वन टीस्पून के बराबर मिर्ची पाउडर, आप चाहे तो और भी ज़्यादा मिर्च ऐड कर सकते हैं, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, ये कलर और भी अच्छा देगा। और इसे स्टर फ्राई कर लेंगे अच्छे से, वन मिनट तक चलाते हुए पका लेंगे। जो भी रॉनेस है वो भी इसका हट जाएगा। साथ में इसका नमक ऐड कर लेते हैं।
तो नमक मैंने वन टीस्पून के बराबर ऐड किया है, क्योंकि मैगी जो टेस्ट मेकर में भी नमक होता है मसाले में, तो इसे अच्छे से मैंने कुक कर लिया है। आप देख सकते हो मसाले का जो कच्चापन है वो हट चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून के बराबर मिक्स्ड हर्ब, वन टीस्पून के बराबर ब्लैक पेपर पाउडर, वन टीस्पून मैंने इसमें डाला है चिली फ्लेक्स, जो बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ाता है। और इस तरह से आपको थोड़ा सा नूडल्स और चाउमीन का फ्लेवर भी आएगा। और इसे मिक्स कर लेते हैं। और ये हमारा मैगी भी आप देख सकते हो इतना जो लिक्विड बचा है इस तरह का बिल्कुल होना चाहिए। अब मैं ऐड कर दूंगी ये वेजिटेबल्स में जो हमारा मैगी है। आप देख सकते हो जो लिक्विड है इतना होना चाहिए, ड्राई नहीं पकाना है। तभी हमने दोनों प्रोसेस एक साथ किया है। इससे बहुत ही ज़्यादा इसका स्मूथ और बहुत ज़्यादा टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह से मैंने मिक्स किया। साथ में वन टीस्पून के बराबर इसमें सोया सॉस ऐड करना है। वन टीस्पून के बराबर इसमें मैं ऐड करूँगी विनेगर और साथ में इसमें वन टेबलस्पून के बराबर ऐड करूँगी जो टोमेटो सॉस है उसका फ्लेवर आएगा। और ये सारा कुछ मिक्स होके बहुत ही अच्छा नूडल्स का टेस्ट आता है। तो ये थोड़ा सा spicy tangy blend of all flavour all spices, थोड़ा सा नूडल्स का टेस्ट, मैगी का टेस्ट, चाउमीन का टेस्ट, सारा कुछ आपको एक ही प्लेट में मिलने वाला है। ये डिश बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर निकलता है। और इसे हम एटलीस्ट एक से दो मिनट कुक कर लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। थोड़ा सा और जो इसका जो सूप जैसा है उसे थोड़ा सा थिकन करेंगे और इसे सर्व आउट करेंगे। थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर लीजिए। अगर आपके पास स्प्रिंग अनियन है उसे भी बारीक चॉप करके डाल सकते हो। मेरे पास धनिया पत्ता था उसे मैंने ऐड कर लिया है। इसे मिक्स करके अब गर्मा गर्म सर्व कीजिए। अगर आप बच्चे को देते हैं तो थोड़ा सा स्पाइस कम कर दीजिएगा, मिर्च थोड़ा सा कम डालना है। और आप देख सकते हो अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ एक प्लेट में। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, डिलीशियस और इसका जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आता है। इस तरह से अगर आप फॉलो करेंगे, स्टेप बाय स्टेप बनाइएगा और एंजॉय कीजिए इस विंटर में। इस तरह से बहुत जो वेजिटेबल्स मिलते हैं सारा कुछ डालिए और इसे हेल्दी बना के खाइएगा तो और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो I hope आज की वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नए हैं तो मिलते हैं कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata and bye bye. Enjoy my recipes.